नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम डिस्कस करेंगे Class 6 की NCERT हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 7। हमारे आज के इस चैप्टर का नाम है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। अर्थात आज के इस चैप्टर में हम सम्राट अशोक के बारे में जानकारियां प्राप्त करेंगे कि सम्राट अशोक किस साम्राज्य पर शासन करते थे, उसकी स्थापना किसने की थी, फिर अशोक सम्राट कैसे बने, इस चीज को डिस्कस करेंगे। फिर अशोक ने अपने पूरे भारतवर्ष का सबसे बड़ा युद्ध लड़ा, उस युद्ध के बारे में चर्चा करेंगे। फिर किस प्रकार से इन्होंने युद्ध का त्याग कर दिया कि अब जीवन में कभी भी युद्ध को नहीं लड़ा जाएगा, इसको डिस्कस करेंगे। अर्थात आज के इस चैप्टर में हम अशोक के जीवन को डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से सम्राट अशोक का जीवन था। चलिए इसी के साथ में हम आगे बढ़ते हैं। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिएगा, यहां पर लाल कलर का बटन दिखाई दे रहा होगा, दबा करके घंटा भी दबा देना ताकि हमारे द्वारा डाले गए सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हमारे चैनल पर Class 6 से लेकर के 12 तक की NCERT का स्पेशल कोर्स चल रहा है, जिसमें NCERT हिस्ट्री को हमारे इसी चैनल पर यहीं पर पढ़ाया जा रहा है, जबकि NCERT ज्योग्राफी को हमारे सेकंड चैनल दृढ़ संकल्प 2.0 पर पढ़ाया जा रहा है। सेकंड चैनल की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, जाइए और जाकर के सब्सक्राइब उसको भी कर लीजिएगा और ज्योग्राफी की क्लासेस को भी साथ ही में लेते चलिएगा। हाँ, और इसी के साथ में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको नोट्स चाहिए होंगे, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नोट्स का पीडीएफ दे दिया है। Class 6 की NCERT हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 1 से लेकर के 11 तक के नोट्स आपको एक ही पीडीएफ में मिल जाएंगे। जाइए और जाकर के नोट्स को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ में हम आगे बढ़ते हैं और जिन लोगों ने चैप्टर नंबर 1 से लेकर के 6 तक के वीडियोस को नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट दे दी गई है, आप जाकर के देख सकते हैं। और इसका आज शाम को ठीक 7 बजे, कल नहीं आ पाए थे, हमारे यहाँ लाइट की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, इस वजह से नहीं आ पाए थे। आज शाम को 7 बजे, ठीक 7 बजे हम लाइव आएंगे, तो सभी लोग जरूर आना। आज का हमारे इस चैप्टर का सबसे पहला टॉपिक आपको मिलता है बहुत बड़ा राज्य एक साम्राज्य। ठीक है, एक बहुत बड़ा राज्य एक साम्राज्य जिस पर अशोक शासन किया करते थे, इसके बारे में यहां पर आप जानकारियां प्राप्त कीजिएगा। सबसे पहला पॉइंट मिलता है कि अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करता था उसकी स्थापना उनके दादा, यानी कि जिन्हें आजकल हम लोग बाबा कह के बुलाते हैं, यानी कि आपके पिता के पिता, ठीक है, यानी कि अशोक के पिता के पिता ने, चंद्रगुप्त मौर्य इनका नाम था, आज से लगभग 2300 साल पहले की थी। कितने वर्ष पूर्व? आज से लगभग 2300 साल पहले इसकी स्थापना की थी। और इनको उस साम्राज्य की स्थापना करने में चाणक्य, या फिर आप इनको कौटिल्य भी कह सकते हो, इन्होंने साम्राज्य स्थापना में चंद्रगुप्त की सहायता की थी। अगर यहां पर यह कहा जाए कि साम्राज्य की स्थापना की थी चंद्रगुप्त चाणक्य ने और उसको संभाला था चंद्रगुप्त मौर्य ने, तो यह भी गलत नहीं होगा, क्योंकि देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जो थे एक प्रकार के मतलब छोटे बच्चे थे और ये गुलाम थे, ठीक है। और इनको चाणक्य ने आज़ाद करवाया। आज़ाद करवाने के बाद में अपने हिसाब से इनको पढ़ाया लिखाया, शिक्षा दी, एक राजा बन सके इस योग्य बनाया, फिर साम्राज्य इनको दिलवाया, ठीक है। पूरे के पूरी प्रकरण में अगर आप देखो तो चाणक्य का एक बहुत बड़ा हाथ था, ठीक है। चाणक्य के बल पर ही चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने साम्राज्य की स्थापना की थी और आज से कितने वर्ष पूर्व, 2300 वर्ष पूर्व स्थापना की थी, ठीक है। और चाणक्य ने एक बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक लिखी जिसका नाम है अर्थशास्त्र, ठीक है। चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको ये याद रखना होगा कि जो अशोक है, जिस साम्राज्य पर शासन करता था उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने 2300 साल पहले की थी। अगला पॉइंट मिलता है कि मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, इनका वंशानुक्रम निम्नलिखित है। सबसे पहले आते हैं चंद्रगुप्त, जिन्होंने इस साम्राज्य की स्थापना की थी। याद रखना जो चंद्रगुप्त मौर्य का ये शासनकाल था, ठीक है, इनका जो वंश है इसको मौर्य वंश के नाम से जाना जाता है। किस वंश के नाम से? मौर्य वंश के नाम से जाना जाता है, ठीक है। गुप्त वंश अलग है, मौर्य वंश अलग है, ठीक है। तो मौर्य वंश था ये, चंद्रगुप्त ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। इसके बाद में चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र आया बिंदुसार, जिसने इस साम्राज्य को विस्तारित किया, ठीक है, काफी अधिक विस्तार किया। इसके बाद में आते हैं अशोक, ठीक है। अशोक ने इस साम्राज्य का काफी विस्तार किया और उसके बाद में इन्होंने धम्म का पालन करने लगे थे, ठीक है। अशोक बिंदुसार का पुत्र था और बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था, ठीक है। यानी कि ये जो थे इनका पुत्र थे और ये जो बिंदुसार था ये था चंद्रगुप्त का पुत्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी पाटलिपुत्र। कौन थी? पाटलिपुत्र, ठीक है। इसके अलावा उज्जैन, तक्षशिला और पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य के महत्वपूर्ण नगर थे। ये तीन नगर कौन कौन से? उज्जैन, तक्षशिला और पाटलिपुत्र। यहां पर देखो ये आपको पाटलिपुत्र मिलेगा ब्लैक डॉट वाला, ये आपको उज्जैन मिल रहा है और ये आपको तक्षशिला मिल रहा है, जो कि इनके महत्वपूर्ण नगर थे, ठीक है। और तक्षशिला जो है, जो आपको ये मिलता है तक्षशिला, उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। तो यहाँ पर इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित करके रखा था, मतलब जो उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था वहां पर, जो कि आज पाकिस्तान में मिलता है, यहाँ पर इन्होंने अपना साम्राज्य मतलब अपना कब्जा बना करके रखा था। इसके बाद में जो उज्जैन है, ठीक है, ये उत्तर भारत में, उत्तर भारत से दक्षिण भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता है, जो कि आप ये देख सकते हो। ये उत्तर भारत ये आपका ऊपर वाला मिलता है, ठीक है, ये उत्तर भारत है और ये दक्षिण भारत है। तो आप देखो कि बीच रास्ते में पड़ता है, ठीक है। तो यहां पर भी इन्होंने अपना कब्जा जमा करके रखा था। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है अशोक के शिलालेख। देखो अशोक एक पहला ऐसा शासक था जिसने शिलालेख के माध्यम से लोगों तक अपनी जानकारी पहुंचाई थी, ठीक है, जिसने शिलालेखों के माध्यम से लोगों तक अपनी जानकारी, अपने संदेशों को पहुंचाना आरंभ किया था। तो अशोक के कुछ शिलालेखों के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अशोक के शिलालेख कंधार, लंपक, मनसेहरा, शहबाजगढ़ी, कलसी, टोपरा, मेरठ, बहापुर जो कि दिल्ली में है, लुम्बिनी, रामपुरवा, लौरिया, अरराज, गुज्जर, सारनाथ, कौशाम्बी, रूपनाथ, सांची, पनगुरिया, गिरनार, जौगढ़ जो कि कलिंग में है, इसके बाद में सौपारा, सन्नाती, मस्की, ये एरागुड़ी, ब्रह्मगिरी, इन सभी स्थानों पर प्राप्त हुए। अब देखिए इन सभी स्थानों का नाम मैंने क्यों लिया और यहाँ पर क्यों रखा, तो देखो क्या होता है कि यहां पर प्रश्न आता है निम्नलिखित में से किस स्थान से अशोक का स्तंभ प्राप्त हुआ है, या फिर अशोक स्तंभ नहीं, अशोक के शिलालेख प्राप्त हुए। आपको चार ऑप्शन दे देगा, तो ये जितने भी यहां पर नाम दिए गए इन सभी नामों को आप याद कर लीजिएगा। मैप में हर नाम को इंगित किया गया रेड डॉट से। आप देखो कंधार ये यहाँ से प्राप्त हुआ है, फिर लंपक आपको यहाँ पर मिलता है, ठीक है, फिर मन सेहरा और शहबाजगढ़ यहाँ पर मिलता है। आप इससे ये पता लगा सकते हो कि जो अशोक थे इनका साम्राज्य का विस्तार कितना था। आप देखोगे लगभग पूरे भारत में, ठीक है, जहां जहां से इनके स्तंभ प्राप्त हुए आप देखो ये पूरे भारत में इनका विस्तार था, ये अखंड भारत इन्होंने बना करके रखा हुआ था, ठीक है। आगे देखो आपको लुम्बिनी मिलता है, ठीक है, लुम्बिनी में भी इनका विस्तार था। ये देखो ब्रह्मगिरी ये आपको मिलता है, ठीक है, ब्रह्मगिरी ये आपको ये एरागुड़ी मिलता है जो कि ये रहा, मस्की ये रहा, सन्नात ये रहा, सोपारा ये है, जौगढ़ है, भैली है, ठीक है, जौगढ़ हो गया ये। इसके बाद में ये आपको धौली मिलता है, ठीक है। कलिंग में भी इनका विस्तार था। सांची है, रूपनाथ है, इसके बाद में आपको ये मिलता है पनगुरिया है, गिरनार है, इसके बाद में लौरिया है, ये यमपुरवा है, ठीक है, तो रामपुरवा है। तो कई सारे स्थानों पर अगर आप कहोगे तो लगभग पूरे भारत में इनका विस्तार था। और इन सभी नामों को याद कर लीजिएगा जहां जहां से अशोक के स्तंभ प्राप्त हुए, क्योंकि इस पर प्रश्न बनता है। अगला पॉइंट मिलता है कर और नजराना। अशोक जो थे ये किस प्रकार से कर और नजराना लिया करते थे, इसको समझो। कर जो थे वो नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, ठीक है, कर जो लिया जाता था वो नियमित रूप से सभी से लिया जाता था। वहीं जो नजराना था ये अनियमित रूप से जब भी संभव हो विभिन्न चीजों के रूप में ऐसे लोगों से लिया जाता था जो स्वेच्छा से इसे देते थे। आप देखते हो क्या होता है कि आजकल जो टैक्स होता है, ठीक है, आजकल आप देखते हो टैक्स सरकार नियमित रूप से वसूलती है, सभी से वसूलती है, ठीक है। लेकिन क्या होता है कभी कभी लोग सरकार को दान में डोनेशन देते हैं, देते हैं कि नहीं देते? देते हैं। ठीक इसी प्रकार से पहले क्या था, टैक्स तो बिल्कुल टाइमली वसूला जाता था, लेकिन क्या होता था, जैसे आज आप देखते हो डोनेशन सरकार को लोग दिया करते हैं टाइम टाइम पर, इसी प्रकार से नजराना भी पहले अनियमित रूप से, यानी कि इसका कोई नियम नहीं था कि आज लेना है तो लेना ही है, ठीक है, अनियमित रूप से जब भी संभव हो पाता था तो लोग इन्हें अनेक चीजों के रूप में स्वेच्छा से देते थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है साम्राज्य का प्रशासन। जो अशोक थे इनके साम्राज्य का प्रशासन कहता था, इसको भी समझो। मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और इसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। कहां पर? पाटलिपुत्र और पाटलिपुत्र के जो आसपास के इलाके थे वहां पर सम्राट का बिल्कुल सीधा नियंत्रण हुआ करता था, ठीक है। यहां कर वसूली के लिए राजा द्वारा अधिकारी नियुक्त किए गए थे, जो राजा के आदेश का उल्लंघन करते थे अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। समझो क्या था अगर ये आपसे प्रश्न पूछा जाए कि मौर्य साम्राज्य का प्रशासन कैसा था, तो आप ये कहोगे जो पाटलिपुत्र था, ठीक है, पाटलिपुत्र और उसके जो आसपास के इलाके थे वहां पर सम्राट का नियंत्रण बिल्कुल सीधा था, ठीक है, बिल्कुल सम्राट, मतलब आप जैसे कह सकते हो कि आजकल जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, ठीक इसी प्रकार से ये इलाका केंद्र शासित था जिनको राजा स्वयं नियंत्रित करता था। और यहाँ पर कर को वसूलने के लिए कुछ अधिकारियों को नियुक्त किया गया था, ठीक है, और जो भी व्यक्ति मतलब जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करता था, अधिकारी उनको सजा भी देते थे, और जो अलग अलग हिस्से वहां पर अलग अलग ढंग से शासन किया जाता था। अगला पॉइंट मिलता है कि अधिकारियों के क्रियाकलाप पर नजर रखने के लिए जासूस होते थे। आजकल देखो क्या है कि हमारे यहाँ की गवर्नमेंट ने अगर प्रेजेंट टाइम में आप देखोगे तो अधिकारियों का जासूसीकरण नहीं होता है, अधिकारियों के ऊपर कोई बैठा नहीं है कि अधिकारियों की जांच की जा सके, ठीक है। जब अधिकारी गलत पाया जाता है तब उसकी जांच होती है, ठीक है, जब तक गलत नहीं पाया जाता तब तक उसकी जांच नहीं होती। अगर पहले से ही उसकी जासूसी की जाए, ठीक है, तो वही वो गलत होगा ही नहीं, ठीक है, कि भाई हमारे ऊपर एक आदमी बैठा जो हमें हमारी जासूसी कर रहा है तो वो गलती ही नहीं करेगा। ये काम अशोक के साम्राज्य में था। अशोक के साम्राज्य में क्या था, मौर्य साम्राज्य में क्या था कि भाई जो भी अधिकारी हुआ करते थे, ठीक है, अधिकारी के सभी क्रियाकलापों पर नजर रखने के लिए जासूस हुआ करते थे। अनेक संदेश वाहक संदेश पहुंचाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। तो इससे क्या था कि जो भी अधिकारी थे वो गलत काम नहीं किया करते थे, क्योंकि उनको पता है कि हम अगर गलत काम करेंगे तो हमारी खबर राजा जी के पास पहुंच जाएगी, फिर राजा जी तो भाई बाजा बजाएंगे हमारा, ठीक है। आगे बढ़ते अगला पॉइंट मिलता है मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। क्या थे? कई सारे छोटे छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। अगर आप प्रेजेंट टाइम में देखोगे तो हमारे देश में कई सारे छोटे छोटे राज्य हैं, ठीक है, पहले प्रांत हुआ करते थे। इसमें इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। अगर देखो क्या है कि अगर आप प्रेजेंट टाइम में हमारे भारत देश में आकर के देखोगे तो सबसे पहले आपको एक देश मिलेगा, ठीक है, फिर देश के बाद में आपको इस देश के अंदर मतलब कई सारे राज्य मिलेंगे, ठीक है, और राज्य के अंदर आपको कई सारे जिले मिलेंगे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है जो मौर्य साम्राज्य था इसके भीतर छोटे छोटे प्रांत हुआ करते थे। हम प्रांतों को मान लेते हैं कि जिला, ठीक है, और इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों, ठीक है, प्रांत को जिला ने मतलब प्रांत को आप एक राज्य ही मान लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि राज्य की भी राजधानी होती है। तो तक्षशिला और उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से इन पर शासन किया जाता था, ठीक है, छोटे छोटे प्रांत हो गए, ठीक है, और प्रांतों पर मतलब प्रांतीय राजधानियों से शासन भी किया जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अवसर आने पर क्या होता था, अक्सर राजकुमार जो हुआ करते थे अर्थात राजा के पुत्र, ठीक है, को वहां पर राज्यपाल यानी कि गवर्नर बना करके भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को भी माना जाता है। देखो पहले क्या था, स्थानीय परंपरा और नियमों को मानना राजा के लिए मतलब अच्छा रहता था, क्योंकि देखिए राजा क्या करते थे, जो स्थानीय लोग हुआ करते थे उनकी परंपरा को, उनके नियमों को मान करके वहां पर अपने साम्राज्य की स्थापना कर देते थे। ठीक है, तो क्या होता था, अधिकतर ऐसा रहता था कि मतलब कुछ क्षेत्र ऐसे थे जहां पर जो राजकुमार हुआ करते थे उनको राज्यपाल बना करके भेजा जाता था और वो उस राज्य का मतलब उतने क्षेत्र का प्रशासन देखा करते थे। लेकिन कई जगहों पर ऐसा भी देखा गया है जहां पर स्थानीय परंपरा वहां की जो होती थी और जो वहां के स्थानीय नियम होते थे उनको ही वहां पर माना जाता था, लेकिन राजा का वहां पर मतलब क्या होता, राजा का प्रभुत्व वहां पर बना रहता था। ठीक है, राजा का शासन, राजा के अधीन रह करके वो अपनी मतलब परंपराओं और नियमों के साथ में अपनी जिंदगी को जिया करते थे। आगे बढ़ते अगला पॉइंट मिलता है, मौर्य शासक जो थे आवागमन के मार्गों का पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। कहां पर? आवागमन के जो मार्ग हुआ करते थे वहां पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। यहां से उन्हें संसाधन, कर और नजराना भेंट के रूप में प्राप्त होता था। ठीक है, नजराना भेंट के रूप में प्राप्त होता था। अर्थशास्त्र में लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि यहां से संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किया जाते थे। अब समझो, आजकल आप देखते होंगे सरकार क्या करती है कि हाईवे बनवाती है बहुत बड़े बड़े, ठीक है, बहुत अच्छे हाईवे होते हैं और हाईवे पर चलने के लिए आपसे टैक्स लिया जाता है। ठीक इसी प्रकार से मौर्य साम्राज्य के जो शासक थे वो क्या करते थे, जो आवागमन के मार्ग हुआ करते थे, जो रास्ते हुआ करते थे, उन पर अपना नियंत्रण स्थापित करते थे। ठीक है, और नियंत्रण स्थापित करने के बाद में वहां से जो गुजरने वाले लोग हुआ करते थे उनसे, ठीक है, यहां से उन्हें संसाधन, कर और नजराना भेंट के रूप में मिलता था। यानी कि उनसे वो जो भी वहां से मतलब व्यापार करने के लिए निकलते थे लोग, उनसे भेंट के रूप में नजराना हो गया, कर हो गया, संसाधन हो गया, अनेक चीजें प्राप्त किया करते थे। अर्थशास्त्र में इसका वर्णन किया गया और ये कहा गया है कि जो उत्तर पश्चिम है, ठीक है, ये कंबल के लिए बहुत अधिक प्रसिद्ध था, तो यहाँ से लोगों को कंबल मिल जाते थे। जो दक्षिण वाला भारत है, हमारा दक्षिण भारत है, ये सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो यहाँ से सोना और कीमती पत्थरें इनको मिल जाती थी। इसके बाद में यहां से संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किया जाते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट मिलता है राजधानी में सम्राट। राजधानी में किस प्रकार से सम्राट रहता था, क्या क्या होता था, अब यहां पर समझो। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी शासक जिनका नाम था सेल्यूकेटर निकेटर, इनका राजदूत था। ठीक है, यूनानी राजा सेल्यूकेटर निकेटर का राजदूत था कौन? मेगस्थनीज। कहां पर? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। इस चीज को देखो बड़े ही ध्यान से समझना, इस पर प्रश्न आ जाता है। प्रश्न पूछा जाएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत कौन था? उत्तर आएगा मेगस्थनीज। ठीक है, मेगस्थनीज ने भारत में जो कुछ भी देखा था उसका विवरण दिया। मेगस्थनीज के वर्णन से पता चलता है कि सम्राट जो था वो सोने की पालकी में जनता के सामने ले जाया जाता था। जो सम्राट हुआ करता था, यानी जो राजा हुआ करता था, उसको सोने की पालकी में, मतलब क्या ही स्वैग होंगे उस टाइम के, आप देख रहे हो, मतलब सोने की पालकी में सजा करके राजा को जनता के सामने ले जाया जाता था और उसके जनता के सामने आने पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता था। आजकल केवल चांदी का सिंहासन है हमारे राष्ट्रपति जी के पास में, बाकी अलावा सोने की पालकी में कोई नहीं चलता है। देख रहे हो ना, ये सब जनता के सेवक बना दिए गए। जितने भी सम्राट थे पहले, उनको आजकल मंत्री का पद दिया गया, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति, ठीक है। आप अगर देखो ये कहीं भी जाएंगे तो सोने की पालकी में आजकल कोई नहीं जाता। आप देखते हो किसी राजा को कि वो सोने के हेलीकॉप्टर में आ रहा है। पहले जो ये सम्राट हुआ करते थे, ठीक है, मौर्य साम्राज्य के, जिसमें चंद्रगुप्त के बारे में यहाँ पर वर्णन किया गया कि चंद्रगुप्त के दरबार में एक मेगस्थनीज रहा करते थे, जो कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। इसने कहा है कि जब सम्राट जनता के बीच में जाता था तो सोने की पालकी में जाता था और वहां पर शोभा यात्रा निकाली जाती थी और लोग जश्न मनाते थे कि हमारे यहां आज सम्राट आ रहे हैं। अगला पॉइंट मिलता है, अंगरक्षक अलंकृत हाथियों पर सवार होते थे। कैसे हाथियों पर सवार होते थे? जो कि हाथी सजे हुए होते थे। अलंकृत का अर्थ हुआ सजे हुए, ठीक है, सजे हुए हाथियों पर सवार होते थे। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते थे। इस पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड होता था जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता था। यानी आप समझ सकते हो कितनी टाइट सिक्योरिटी होती थी। आज के टाइम पर आप देखते हो जब भी राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री कहीं जाते हैं तो उनके साथ में क्या होती है, फोर्स जाती है, ठीक है, उनके साथ में कमांडो जाते हैं जो कि अलग अलग ट्रेनिंग उन जिनको मिल चुकी होती है, अलग अलग सिस्टम के अलग अलग मतलब उनकी ग्रेड होता है, उसके हिसाब से कमांडो जाया करते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, जब सम्राट जनता के बीच में जाता था तब उसके साथ में सजे हुए हाथी जाते थे, ठीक है, अलंकृत हाथियों पर सवार होते थे अंगरक्षक, ठीक है। इसके अलावा कुछ अंगरक्षक पेड़ों को पकड़कर चलते थे और प्रशिक्षित तोते, ठीक है, प्रशिक्षित तोतों का झुंड होता था जो कि सम्राट के सिर के चारों ओर चक्कर लगाता रहता था, जो ये पता करता था कि कौन खतरा कहां से आ रहा है, खतरे के बारे में संकेत दिया करते थे। राजा को हमेशा डर रहता था कि कोई उनकी हत्या ना करे, इसलिए हथियारबंद महिलाओं से घिरा रहता था। जो राजा था वो हथियारबंद महिलाओं से घिरा रहता था। अब यहां पर देख रहे हो, मतलब घिरा रहता था महिलाओं से, हथियारबंद महिलाओं से घिरा रहता था। अब यहां पर एक प्रश्न उठता है कि ये यहाँ पर हथियारबंद पुरुषों से क्यों नहीं घिरे रहते थे। कुछ लोग कहेंगे कि भाई महिलाओं से घिरे रहने में मजा आता होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। देखो पुरुषों के अंदर क्या होता है, पुरुषों के पास में जो दिमाग होता है वो उनका चलता ही रहता है, लालची दिमाग होता है। पहले का जो पुरुष हुआ करते थे उनका लालची दिमाग होता है। ऐसा भी हो सकता था कि मतलब किसी पुरुष को लालच आ जाए और वो साम्राज्य के लालच में उनको मार दे। महिलाओं के अंदर इतनी अधिक लालसा पहले नहीं थी, ठीक है। महिलाओं को केवल चाहिए था सम्मान, तो ये सम्मान किया करते थे, ठीक है। पुरुषों को अगर ये रखते तो हो सकता था, देखिए ऐसा लिखा नहीं है लेकिन मेरा मानना है कि ऐसा हो सकता था कि पुरुषों के अंदर लालच आ जाए और लालच आने की वजह से कभी कभी मान लो कि ये सो रहे हो और पुरुष इनकी गला धाड़ से अलग कर दें और खेल खत्म, ठीक है। इसलिए ये हथियारबंद महिलाओं से घिरे रहते थे। उनका खाना खाने से पहले जो ये सम्राट हुआ करते थे, इनके खाना खाने से पहले खास नौकर उसे खा करके चखते थे कि भाई मतलब ये इसमें जहर तो नहीं है। इसके अलावा जो सम्राट हुआ करते थे वो लगातार 2 रातों तक एक ही कमरे में कभी भी नहीं सोते थे। आज इस कमरे में सोए हैं तो कल उसमें सोएंगे, परसों इसमें सोएंगे, फिर इसमें सोएंगे, फिर क्या पता इसमें फिर से सो जाएं, ठीक है। यानी 2 दिन तक एक कमरे में सम्राट कभी भी नहीं सोते थे। एक महल में कई सारे कमरे हुआ करते थे, तो सम्राट किसी भी कमरे में कभी भी सो सकते हैं, उनका कोई भी एक कक्ष नहीं हुआ करता था। आप यहाँ पर यह देख सकते हो कि राजधानी में जब सम्राट रहते थे तो उनकी कितनी सुरक्षा होती थी, किस प्रकार से उनकी व्यवस्था रहती थी, यहां पर आपको यह साफ साफ दिखाई दे रहा है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो अगला पॉइंट आपको मिल रहा है अशोक एक अनोखा सम्राट। अब यहां से आपको अशोक के बारे में जानकारी मिलेंगी कि अशोक किस प्रकार का सम्राट था। देखो, अशोक एक ऐसा पहला शासक था जिसने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपना संदेश पहुंचाने की कोशिश की। क्या कहा जा रहा है? अशोक एक ऐसा पहला सम्राट था। यानी देखो आजकल आप देखते हो, आजकल जो भी कोई सड़क बनवाता, सपोज that कि ये सड़क बनवाएगी तो आप देखो सड़क के किनारे यहाँ पर एक सील लगा दी जाती है, उसमें लिख दिया जाता है कि भाई इनके इनके द्वारा इस सन में इतनी इतनी मतलब ये हैं जिनके द्वारा इस सड़क का निर्माण करवाया गया, ठीक है। इसी प्रकार से जो ये इस सिल का निर्माण आजकल लगवाई जा रही है, ठीक है, इसका आविष्कार किसने किया अगर आपसे प्रश्न पूछा, यानी कि जो अभिलेख ये होते हैं इनको सबसे पहले किसने लगवाया, तो अशोक एक ऐसा पहला शासक था जिसने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की, यानी सबसे पहले अभिलेखों को अशोक ने लगवाया था। अशोक के ज्यादातर जो अभिलेख हैं ये प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में देखने को मिलते हैं। किसमें? प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में। प्राकृत भाषा किसे कहते हैं बता चुका हूं बार बार, एक बार फिर बता रहा हूं। प्राकृत भाषा आम जनमानस की भाषा होती है, जैसे आपके यहाँ जो भाषा बोली जा रही है वो आपके यहाँ की प्राकृत भाषा है, हमारे यहाँ जो भाषा बोली जा रही है वो हमारे यहाँ की प्राकृत भाषा है, जो इंग्लैंड में वहाँ भाषा बोली जा रही है वो वहाँ की प्राकृत भाषा, यानी कि आम जनमानस की भाषा को प्राकृत की भाषा कहते हैं। अगला मिलता है कलिंग युद्ध का वर्णन करता अशोक का अभिलेख। अब इसको समझो, देखिए जो कलिंग युद्ध है कहा जाता है कि ये भारतवर्ष का उस टाइम का सबसे बड़ा युद्ध था। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। किसका? उड़ीसा का प्राचीन नाम है। अशोक ने अपने एक अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया। उसने कहा था कि राजा बनने के 8 साल बाद मैंने कलिंग विजय की।
लगभग 1.5 लाख लोगों को बंदी बना लिया, 1 लाख से ज्यादा लोग मारे गए। इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्या हुआ था कि जब जो ये अशोक थे, ठीक है, अशोक ने जब राजा बने तो राजा बनने के बाद में कई सालों तक लड़ाई लड़ी, ठीक है, और 8 साल बाद इन्होंने कलिंग पर विजय प्राप्त की। किस पर? कलिंग पर इन्होंने 8 साल बाद विजय प्राप्त की और लगभग 1.5 लाख लोग इस विजय प्राप्त करने में बंदी बना लिए गए, जिनको गुलाम बनाया गया। इसके अलावा 1 लाख से ज़्यादा लोग थे जो कि मार दिए गए। इससे अशोक को अपार दुख हुआ। देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक चीज आपको देखने को मिलती है, क्या यहां पर आपको ये देखने को मिल रहा है कि हमारे भारतवर्ष में पहले से ही ऐसे लोग मौजूद थे जिनका ये मानना था कि हम मर जाएंगे पर झुकेंगे नहीं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो यहां पर 1.5 लाख लोगों को बंदी नहीं बनाया गया होता, यहां पर 1 लाख से अधिक लोग मारे नहीं गए होंगे। 1 लाख लोगों ने अपनी जान गंवा दी पर अपना राज्य देने को तैयार नहीं थे, ठीक है, इससे इनको बहुत दुख हुआ। अगला पॉइंट, कलिंग युद्ध में जनहानि को देखकर अशोक ने धम्म का पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया। धम्म का अर्थ होता है धर्म, ठीक है, धम्म का शाब्दिक अर्थ होता है धर्म। तो कलिंग अभिलेख में धम्म के विषय में अशोक ने कहा, मैं मानता हूं कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज्यादा अच्छा है। मैं ये अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूं ताकि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। इसके बदले उन्हें ये सोचना चाहिए कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए। धम्म शब्द का संस्कृत में धम्म शब्द संस्कृत के धर्म शब्द का प्राकृत रूप है। देखो जो धम्म शब्द है ये धर्म का प्राकृत रूप है, ठीक है, संस्कृत में धर्म कहा जाता है और अगर आप प्राकृत रूप देखोगे तो इसका धम्म आ जाता है। अलग अलग जगह पर अलग अलग भाषा में बोला जाता है, ठीक है। जो अभिलेख है उसमें धम्म शब्द का वर्णन किया गया है। अब यहां पर देखो, अगर अशोक इसका यहाँ पर ये ऐलान नहीं करता कि हम आज के बाद युद्ध नहीं लड़ेंगे और हमारे आगे आने वाली भविष्य की पीढ़ी भी युद्ध नहीं लड़ेगी, ठीक है, तो आज हमारे यहाँ पर क्या होता? आज हमारे यहाँ पर लोकतंत्र नहीं होता, आज हमारे यहाँ पर राजतंत्र होता और हमारे यहाँ मुगल भी नहीं आ पाते, क्योंकि अगर अशोक कमजोर नहीं पड़ते, देखो विश्व विजय करने के लिए निकला था सिकंदर, ठीक है, और यहाँ पर मतलब मौर्य साम्राज्य को देख करके, मौर्य साम्राज्य तब नहीं था, ठीक है, तो हमारे भारत देश की सेना को देख करके इसने अपनी इसकी सेना ने हथियार डाल दिए थे। जी हमने चैप्टर नंबर 6 में पढ़ा, हमने चैप्टर नंबर 6 में क्या पढ़ा? हमारे यहाँ पर जब ये सिकंदर आया था जो विश्व विजय करना चाहता था, जिसने कई सारे राज्यों को जीत लिया था, कई सारे देशों को जीत लिया था, वो जब हमारे देश में आया तो उसने उसके जो सैनिक थे उसने अपने हथियार डाल दिए, क्योंकि उसका मानना था, उनके सैनिकों को ये पता चल गया था कि हमारे यहाँ के जो राजा हैं उनके पास में हाथियों की बहुत बड़ी सेना है, पैदल बहुत बड़ी सेना है, रथों की बहुत बड़ी सेना है, बहुत शक्तिशाली राजा थे। अब जब अशोक ने धम्म का पालन करना शुरू कर दिया तो इन्होंने धीरे धीरे अपनी एक सेना का भी क्या किया, विखंडन करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि अब हम युद्ध नहीं करेंगे, अब हम क्या करेंगे, मतलब धम्म के माध्यम से, धर्म के माध्यम से लोगों तक पहुंचेंगे और क्या है कि उनकी स्वेच्छा से उनका दिल जीत करके अपना उनको बनाएंगे। और फिर अगर ये ऐसा नहीं करते तो हमारा राज्य आज मतलब पूरे विश्व में सबसे चरम पर होता, सबसे ऊंचाई पर होगा, विश्व विजेता हम होते और हमारा ही पूरे विश्व पर मतलब आप देख सकते हो कि मतलब सबसे महाशक्तिशाली जो आज अमेरिका बनाए वो हमारा देश होता, अगर अशोक ने धम्म का पालन नहीं किया होता। और ना ही अंग्रेज कब्जा कर पाते, ना ही मुगल आ पाते, और हमारी संस्कृति भी बची रहती और आज हम बहुत ही महान चरम स्तर पर होते। आगे बढ़ते हैं। अब आप हमें यहां पर यह बताइएगा कि जो अशोक ने ये किया ये सही किया या गलत किया। देखो अगर हम यहां पर ये कहते हैं कि अशोक ने ये सही किया, ठीक है, तो देखो यहां पर ये भी मिलता है कि अगर ऐसा नहीं करता तो आज हमारे यहाँ पर लोकतंत्र नहीं होता, ठीक है, लोकतंत्र आज हमारे यहाँ पर नहीं होता, राजतंत्र होता, वर्ण व्यवस्था भी आज होती, जो पहले मतलब आज वर्ण व्यवस्था नहीं है, अगर अशोक ने धम्म का पालन नहीं किया होता तो आज वर्ण व्यवस्था भी होती, जबकि अशोक ने धम्म का पालन कर दिया, यानी कि एक शक्तिशाली राजा जो युद्ध करके लोगों पर विजय प्राप्त कर रहा था उसने विजय प्राप्त करनी बंद कर दी, तो क्या हुआ, धीरे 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 अनेक रियासतें खड़ी हो गई, तो और उसके बाद में इनकी शक्ति कम पड़ गई और विदेशी ताकतें जो हमारे यहाँ पर आने लगी तो इनका राज्य धीरे धीरे खंडित होने लगा, ठीक है। और उन्होंने ये भी संदेश दे दिया था कि ये तो युद्ध नहीं करेंगे, इनके साथ साथ जो भविष्य में आने वाले लोग हैं, ठीक है, इनके जो आगे की पीढ़ी है, इनके जो पोते हो गए, इनके जो बेटे हैं, वो भी युद्ध ना करें, ठीक है। इन्होंने ये संदेश देकर के गए थे, तो इनके बाद में जो आने वाली पीढ़ियां थी उन्होंने भी युद्ध नहीं किया। आगे बढ़ते हैं। देखो यहां पर एक चीज आप समझना कि इन्होंने युद्ध नहीं किया, इसका अर्थ ये नहीं है कि इनके ऊपर कोई आक्रमण करने आएगा तो ये उसका डिफेंड नहीं करेंगे, ठीक है। जब इनके ऊपर कोई आक्रमण करने के लिए आता था तो उसका ये क्या करते थे, उससे अपनी बचाव तो करते थे, लेकिन दूसरे राज्य पर आक्रमण करके उसको विजित करने का कार्य इन्होंने छोड़ दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है अशोक का कलिंग युद्ध। इसको समझो। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई, यानी कि घृणा हो गई, यानी कि आप कह सकते हैं कि नफरत हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में कभी भी युद्ध नहीं करेंगे। अब अशोक का धम्म क्या था, इस चीज को समझो। देखो अशोक ने यहां पर क्या किया था, चाणक्य की कही हुई बात का अवमानना कर दी थी। चाणक्य ने कहा था कि राजा को हमेशा युद्ध करके जीतते रहना चाहिए, ठीक है, युद्ध करना चाहिए और अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त करते रहना चाहिए, अपनी शक्ति को हमेशा बढ़ाना चाहिए, अपने आप को कभी भी दुर्बल नहीं होने देना चाहिए। अशोक ने क्या किया, अशोक ने युद्ध करना बंद कर दिया, ठीक है, अशोक ने युद्ध करना बंद कर दिया और मतलब जो चाणक्य थे, चाणक्य की कही हुई एक एक बात पर इन्होंने क्या किया, मतलब कहते ना कि मतलब बात पर बिल्कुल ही मतलब क्या कहें आपकी बात को नकार दिया, ठीक है, बात को हटा दिया। चाणक्य ने कहा था कि युद्ध करते रहना, इन्होंने युद्ध करना बंद कर दिया। चाणक्य ने कहा था कि जो आपके विरोधी उन पर विजय प्राप्त करते रहना, इन्होंने कहा कि हम धर्म के माध्यम से विजय प्राप्त करेंगे। तो भाई इनका धर्म एक तरफ हो गया और फिर लोगों ने इनका शासन जो था उस पर अपने अपने अधिकार जमाने धीरे धीरे शुरू कर दिए और इनका जो सत्ता थी वो कमजोर होती चली गई। अब अशोक का धम्म क्या था इसको समझो।
अशोक के धम्म में किसी भी देवता की पूजा अथवा कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। अशोक ने जगह जगह जाकर लोगों को धम्म की शिक्षा देने के लिए अधिकारियों को नियुक्त किया, ठीक है, अधिकारियों की नियुक्ति की। इन अधिकारियों को धम्म महामात नाम से जाना जाता था। यहाँ पर प्रश्न पूछा जाएगा कि जिन अधिकारियों की नियुक्ति अशोक ने अलग अलग जगह पर जाकर के धम्म की शिक्षा देने के लिए किया था, ठीक है, उनको क्या कहा जाता है, या फिर अशोक ने जगह जगह जाकर लोगों को धम्म की शिक्षा देने के लिए जिन अधिकारियों को नियुक्त किया उन अधिकारियों को क्या कहा जाता है, तो आप कहेंगे धम्म महामात नाम से उनको जाना जाता है। धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने कई स्थानों का प्रयोग भी किया था, कई साधनों का प्रयोग किया। जैसे अशोक ने अपने कई सारे अपने संदेश कई स्थानों पर शिलालेखों, ठीक है, शिलाओं, स्तंभों पर खुदवाए, शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए थे। अनेक अधिकारियों को आदेश दिए कि वे राजा के आदेश को उन लोगों को पढ़कर भी सुनाएं जो खुद पढ़ नहीं सकते। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे थे। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अशोक ने किस प्रकार से धम्म का प्रचार प्रसार किया था। और इसके बाद में जो धम्म है ये काफ़ी अधिक विकसित भी हुआ था, कई सारे लोगों तक ये धम्म पहुंचा भी था। इन्होंने शिलाओं और स्तंभों के माध्यम से लोगों तक क्या किया था, अपने धम्म का बात पहुंचाई थी, लोगों तक संदेश पहुंचाए थे कि धम्म का पालन कीजिएगा, लोगों से मित्रतापूर्वक रहिएगा और किसी प्रकार की कोई भी हानि मत कीजिएगा। इसके अलावा जो अशोक थे, अशोक ने धम्म के जो विचार थे इनको प्रसारित करने के लिए जो सीरिया है, जो ग्रीस है, जो मिस्र है, जो श्रीलंका है, यहाँ तक अपने दूतों को भेजा था कि आप जाइए और धम्म का प्रचार कीजिए। अगला पॉइंट मिलता है, अपनी प्रजा के लिए अशोक के संदेश क्या थे, इसको भी समझो। अशोक ने बच्चों के जन्म यात्राएं, ठीक, बच्चों के जन्म यात्राएं शुरू करने, विवाह आदि के अवसरों पर किए जाने वाले अनुष्ठानों व कर्मकांडों के स्थान पर मानवता का संदेश अपनी प्रजा को दिया, जिसमें जीवों पर दया, ब्राह्मणों और श्रमणों को दान, दासों व नौकरों से अच्छा व्यवहार सभी सम्मिलित है। देखो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने कहा था अपनी प्रजा से कि भाई आपके बच्चे का जन्म हुआ, आप क्या करते हैं कि जब आपके बच्चे का जन्म होता है तो आप क्या करते हैं कि अनुष्ठान और कर्म कांडों का मतलब आप क्या करते हैं कि उत्सव मनाते हैं, ठीक है, आप किसी प्रकार कोई अनुष्ठान रखते हैं, आप कर्म कांडों का पालन करते हैं, आप ये सब करिएगा या ना करिएगा, ठीक है, लेकिन इसके स्थान पर आप मानवता का संदेश दीजिएगा, मानव बनकर के रहिएगा। जो ब्राह्मण है उनको दान दीजिएगा, जो श्रमण है उनको भी दान दीजिएगा, जो जीव हैं उन पर दया कीजिएगा, जो दास हैं आपके, ठीक है, उनको और जो नौकर है उनसे अच्छा व्यवहार कीजिएगा। पहले क्या होता था, कि जो दास हुआ करते थे उनसे जो भी काम कहा जाता था वो करते थे, और जब तक वो काम कर नहीं लेते थे लोग क्या करते थे कि उनको वहां से हिलने तक नहीं देते थे, मतलब बहुत ही बुरी तरह से उनके साथ में व्यवहार किया जाता था। तो यहाँ पर अशोक ने कहा था कि आज जो हमारी जनता है उनसे कहा था कि आपके जो दास हैं उन दासों से अच्छा व्यवहार कीजिए, सम्मानित व्यवहार कीजिए। अगला मिलता है ब्राह्मी लिपि। देखो अशोक के कई सारे स्तंभ आपको, अशोक के कई सारे अभिलेख आपको ब्राह्मी लिपि में मिलते हैं, तो ब्राह्मी लिपि को भी समझिएगा। देखो आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियां देवनागरी, तमिल, बांग्ला, मलयालम सभी ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। आप चाहें जौन सी लिपि देख लो, सभी ब्राह्मी लिपि से ही उत्पन्न हुई हैं। यहाँ पर आ अक्षर है एक, ठीक है, आ अक्षर को अलग अलग भाषाओं और अलग अलग लिपियों में यहाँ पर दिखाया गया। एक आपकी आरंभिक ब्राह्मी लिपि जिसमें आ ये लिखा है, आप देख रहे हैं त्रा तरीके का है। फिर आपको एक देवनागरी में मिल रहा है जो कि हिंदी आप देख रही है, आपको मिल रही है आ, ठीक है, जिसको हम लोग देखते हैं आजकल ऐसा ही हम लोग आ लिखते हैं। फिर आपको बांग्ला में आ लिखा हुआ मिल रहा है, ये आ है बांग्ला में। फिर मलयालम में आपको आ लिखा मिल रहा है, फिर आपको तमिल में आ लिखा मिल रहा है। तो आप देख रहे हैं, देखो अलग अलग तरह से हर जगह लिखा जाता है, ठीक है। वही यहाँ पर कहा जा रहा है कि आधुनिक भारत में ज्यादातर जो लिपियां हैं देवनागरी, तमिल, बांग्ला, मलयालम सभी ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। इसी लिपि से ये सभी लिपियां उत्पन्न हुई हैं। आप देख रहे हैं आ सभी में है, ठीक है, और सभी में अलग अलग तरीके से बना है। तो सभी लिपियां जो हैं ये केवल ब्राह्मी लिपि से ही उत्पन्न हुई हैं। अगला आपको मिल रहा है, हम जिन शेरों को आज मतलब रुपयों पर देखते हैं, आपके पास में अगर पुराना 1 रुपए का सिक्का होगा तो आप देखोगे उस पर ऐसा अशोक स्तंभ एक बना होता है, ठीक है, चार मुखी शेर बना होता है, 1 2 3 और एक पीछे भी शेर होगा, ठीक है, चार मुखी शेर है। तो क्या जा रहा है, जिन शेरों के चित्र रुपए पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काटकर बनाया गया था और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। ये जो आप देख रहे हैं स्तंभ हो, ये सारनाथ में एक स्तंभ था, ये जो आप चित्र देख रहे हैं उस स्तंभ पर इसको स्थापित किया गया था अशोक के शासनकाल में इसको बना करके, ठीक है। कहां पर? तो सारनाथ में एक जो विशाल स्तंभ है वहां पर इसको स्थापित किया गया था। अगला पॉइंट मिलता है उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की मूर्ति, आप ये देख रहे हो, ठीक है। यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। ये देखो आप नीचे स्तंभ बना है, ठीक है, ये भी एक स्तंभ का हिस्सा ही है। ये अभी राष्ट्रपति भवन में रखा गया है और यह उस समय की मूर्तिकला एक नमूना है। आप देख सकते हैं कि उस समय की जो मूर्तिकला थी उसका एक नमूना यहाँ पर दिखाया जा रहा है, किस प्रकार से मतलब कितने अच्छे ढंग से इसकी चित्रकारी की गई, इसकी मूर्ति बनाई गई। इसी प्रकार से आप इसको भी देख सकते हो, ये शेरों वाला स्तंभ है। आगे बढ़ते, अब जो चीन की दीवार थी इसके बारे में भी काफ़ी प्रश्न आते रहते हैं, तो मैंने इसको भी यहाँ पर रख लिया ताकि आप इसको भी समझ सको। तो मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 2400 वर्ष पहले, चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू कर दिया था। आज से लगभग 2400 वर्ष पहले, यानी जो मौर्य साम्राज्य उभरा था उसके लगभग 100-200 वर्ष पहले आप कह सकते हो क्या हुआ था, आज से लगभग 2300 वर्ष पहले मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई थी, ठीक है। और कहा जा रहा मौर्य साम्राज्य के उभरने से, तो उभरने में भी इनको लगभग क्या है कि 10, 20, 50 साल तो लगे ही होंगे, ठीक है। तो मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा ही पहले, लगभग आज से 2400 वर्ष पहले चीन के जो सम्राट थे उन्होंने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया था। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा के जो पशुपालक थे उन लोगों से रक्षा करना था। देखो पशुपालक लोग जो हुआ है बड़ा होते थे, वो बड़ा हटी होते थे। आज भी हमारे यहाँ पर क्या है कि लोग जानवर चराने जाते हैं और दूसरों के खेत में जब जानवर घुस जाते हैं और वो जो जानवर उनकी फसल को खा लेते हैं और उनसे अगर कहा जाए कि आपकी जानवरों ने जाकर के हमारी फसल खा ली है, उनको सही से रखा करो, तो वो कह देते हैं कि हम क्या करें, अपनी फसल है, स्वयं सुरक्षा करो। हमारे यहाँ लोग लड़ने को तैयार हो जाते हैं। नहीं, बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। हमारे यहाँ पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जानवरों को चराया करते हैं और वो जानवर जब हमारी फसल में आ जाते हैं और हम उनसे कहते जा करके हैं कि भाई आपका जानवर हमारी फसल में आ गया, तो वो लड़ने को तैयार हो जाते थे कि जानवर है, हम क्या करें, हम तो मार रहे थे, तुम्हारी फसल में चला गया, अपनी फसल बचाओ, खड़े हो जाओ डंडा लेकर के, हम क्या करें। इसी प्रकार से वो हमारे यहाँ के जो चरवाहे थे ये बड़ा हठी लोग हुआ करते थे। तो कहा जा रहा है कि क्या कहा जा रहा है, मौर्य साम्राज्य के उभरने से 2400 वर्ष पहले चीन के जो सम्राट थे उन्होंने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया। इसके बनाने का उद्देश्य केवल एक था, जो उत्तरी सीमा है, ठीक है, उत्तरी सीमा की पशुपालक लोगों से सुरक्षा करना, केवल एक ही उद्देश्य था। अगला मिलता है, अगले 2000 वर्षों तक इस दीवार का निर्माण चलता रहा। यानी जो चीन की दीवार है ये दुनिया की सबसे लंबी दीवार है और इसका निर्माण 2000 वर्षों तक किया गया था, ठीक है। क्योंकि साम्राज्य की सीमाएं बदलती रहीं, ये दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी है। किससे? पत्थर और ईंट से बनी है। इसका जो ऊपरी सतह है, इसकी ऊपरी सतह सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा था। 100-200 मीटर की दूरी पर एक निगरानी करने के लिए बुर्ज बने हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे तो इस स्तंभ, मतलब इस पूरी की पूरी दीवार पे 100-200 मीटर पर जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको एक बुर्ज मिल जाएगा, यानी कि एक मचान टाइप का ऐसा बना होता है जहाँ पर लोग रहते हैं, मतलब लोग रह करके इसकी निगरानी करते हैं। ये पूरी दीवार जा रही है ऐसी, ठीक है। एक यहाँ पर क्या है कि बुर्ज टाइप का बना दिया गया और यहाँ पर कुछ लोग रहेंगे जो उसकी सुरक्षा करेंगे, इसको देखेंगे। तो हमारे आज के इस चैप्टर में इतना ही था। अगर आपको हमारा चैप्टर अच्छा लगा, ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, Telegram पर ज्वाइन कर लें और पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अदरवाइज आप लोग इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे। नोट्स आपको अब हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रहे हैं, तो आप उनके माध्यम से नोट्स को डाउनलोड कर लिया करें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। और Class 6 से लेकर के 12 तक की NCERT history ज्योग्राफी का स्पेशल कोर्स हमारे चैनल पर चल रहा है, आप जाकर के NCERT history के भी वीडियोस देख सकते हैं, यहाँ पर चल रहे हैं। और ज्योग्राफी के वीडियो सेकंड चैनल दृढ़ संकल्प 2.0 पर आ रहे हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो जाकर के आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।